आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question में अपने को बोला गया है कि एक system दिया गया है जिसमें क्या है? एक uniform road A भी है जिसका mass Capitalum है और जो लें तो Capitalum है और एक जो दूसरा है small mass जो कि इसके एक end से r distance पे है तो अपने को बोला है कि इनका दोनों को जो system है उसकी जो gravitational potential energy होगी उसकी value क्या होगी? तो अपने को पता है कि जो कोई भी दो point mass होते है उनके system की जो potential energy होती है उसकी value क्या होती है मेरे पास? उसकी value होती है मेरे पास U वो होता है मेरे पास minus G M1 M2 divided by और अब यहाँ पे क्या है? जो mass हो uniformly distributed है यह point mass नहीं है तो यह वाला formula पन डारेक्ट नहीं लगा सकते तो मैं क्या करता हूँ? एक point mass का जो छोटा element है वो consider कर लेता हूँ जो यह मेरी road है उस पे तो यह जो मेरा small mass है उससे में किसी distance मैंने बोल रहा कि यहाँ से में किसी distance x पे यह मानों मेरे distance x होगी यहाँ पे मैंने क्या किया? एक element consider किया जिसकी length मैंने बोल दी वो है मेरी dx ठीक है और जिसका mass होगा मैंने बोल दिया होगा dm mass तो सबसे पहले जो road है उसका में unit length का mass बोल देता हूँ वो क्या है? मैं बोलता हूँ mass of mass of unit length of road क्या हो जागा यह हो जागा मेरे पास capital M by L क्योंकि total road का mass M था और total length थी L अब मैं लिखूँँगा mass of mass of dx length dx length of road यह क्या हो जागा मेरे पास? इसको मैंने dm बोला था और यह हो जागा मेरे पास unit length का mass into length यह मेरे पास क्या जागा? इसका mass आगा अब इन दोनों की system की जो potential energy होगी उसकी value क्या जागा मेरे पास? वह जागा मेरे पास उसका में यहाँ पर लिखूँगा जो potential जागी होगी small value है कि उसके भी du is equal to minus z small m into capital M by L into dx divided by distance कितनी है? x है मेरे पास distance तो यहाँ से मैं क्या करूँँगा? जो du है उसकी value को मैं arrange करके लिख दूँँगा वह जागी मेरे पास g small m capital M divided by L into dx by x net जो मेरे को potential निकालना है उसके लिए क्या करूँगा? मैं integrate कर दूँगा तो मैं लिखूँगा u is equal to integration of du यहाँ पर लिख दूँगा integration of minus g small m capital M by L into dx over x यह वाल जो quantity है मेरे पास okay constant तो है आजाएगी मेरे पास बाहर तो आजाएगी मेरे पास minus g small m capital M divided by L over integration of dx over x और जो limit जाएगी x की वो कहां से कहा तक जाएगी road को पूरी cover करना है मतलब जो x है minimum यह से start उना चीमर x और यहां से distance होजएगी x की क्या होजाएगी मेरे पास R और finally यहां तक पूछने के लिए कितनी होनी चीह यहां तक जो x की value होजाएगी L प्लस R तो होजाएगी मेरे पास L प्लस R तो यहां पर मेरे जो value है वो पूट कर दूँगा कि minimum limit हो L है और maximum है L प्लस R तो यहां से मेरे पास क्या आएगा value यू आएगा मेरे पास हो आजाएगा minus g small m capital M divided by L और मेरे को पता है जो integration of dx over x होता है वो होता है मेरे पास Ln x के equal तो यहां से मेरे पास आजाएगा Ln x और जो limit लग जाएगी हो जाएगी L to L plus R तो यहां से मेरे पास आजाएगा minus g small m capital M divided by L into Ln L plus R minus Ln L वो मेरे को बता है कि Ln A minus Ln B की property होती है वो क्या होती है वो होती है Ln A by B तो यह लोग की property है अपने use कर लेंगे यहां पे तो मेरे को जो value लेगी U की वो क्या हम लेगी U is equal to minus g small m capital M divided by L into Ln L plus R divided by L तो यहां से मेरे पसा जाएगा minus g small m capital M divided by L वो हो जाएगा Ln L by L की हो जाएगा 1 plus R by L यह इस question का अपना answer हो जाएगा Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts आच चारसो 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 पर